नमस्कार, मेरा नाम कुसुम माहेश्वरी और आज की क्लास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं political economy का एक टॉपिक जिसका टाइटल है third world underdevelopment and imperialism. तो इस टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले हमें समझना पड़ेगा कि ये फर्स्ट वर्ल्ड, सेकंड वर्ल्ड और THIRD WORLD क्या चीज़ होती है। तो फर्स्ट वर्ल्ड की जहाँ तक बात करें तो उसमें ये कंट्रीज़ आ जाती हैं, यूएसए है या ईस्टर्न यूरोप की कंट्रीज़ हैं, इंग्लैंड वगैरह, और इसके अलावा जापान वगैरह। ये वो कंट्रीज़ हैं जो यूएस के या यूएसए अमेरिका के इन्फ्लुएंस में हैं और ये कंट्रीज़ इंडस्ट्रियलाइज हैं, डेवलप्ड हैं और डेमोक्रेटिक हैं। तो ये कंट्रीज़ को हम फर्स्ट वर्ल्ड कह देते हैं। सेकंड वर्ल्ड के अंदर कौन आता है? सेकंड वर्ल्ड में हम लोग लेते हैं वो हिस्सा दुनिया का जहाँ जहाँ पर सोवियत ब्लॉक वाली कंट्रीज़ हैं, जहाँ पे 1917 में रेवोल्यूशन आया था और उसको फॉलो, कम्युनिज्म को फॉलो किया था। ये वो कंट्रीज़ हैं जिनमें इंडस्ट्रियलाइजेशन उस, उस लेवल का नहीं है, लेकिन फिर भी आ, अच्छे लेवल पर हैं, ये डेवलप्ड कंट्रीज़ ही हैं। तो THIRD WORLD के अंदर वो कंट्रीज़ आ जाती हैं जो कि आ, एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिकन कंट्रीज़ हैं, जो कि अंडर डेवलप्ड हैं, जो कि जहाँ पर पर कैपिटा इनकम बहुत कम है, इलिटरेसी है, अंडर नरिशमेंट है, भूख है, गरीबी है या गंदगी है, इंफ्रास्ट्रक्चर कम है। तो इस तरह के जितने भी आ, जो एडजेक्टिव्स हैं कि पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है, समस्याओं का घर है ये कंट्रीज़। तो तीसरी दुनिया में उन सब कंट्रीज़ को जो है वो आ, जो है शामिल किया जाता है। हालाँकि आजकल ये तीसरी दुनिया शब्द को बहुत तवज्जो नहीं दी जाती या बहुत, मतलब आप ये कहें कि बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाता। बेटर पोलाइटली हम लोग ये कहते हैं कि ये कंट्रीज़ अंडर डेवलप्ड हैं, ये लेस डेवलप्ड हैं या डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं। तो इस तरीके से इनको संबोधित किया जाता है। अब हम ये समझें कि ये डेवलपमेंट और underdevelopment जिसके बेसिस पर इन कंट्रीज़ का क्लासिफिकेशन या सेग्रीगेशन किया है, तो वो उसका बेस क्या है। तो यदि हम मेन स्ट्रीम इकोनॉमिक्स की बात करें तो वो कह देते हैं कि हाँ जी, जो डेवलप हो गए, जो बहुत एफिशिएंट थे वो डेवलप हो गए और जो रह गए वो पीछे रह गए तो वो अंडर डेवलप्ड हो गए। लेकिन बहुत सारे इकोनॉमिस्ट और ख़ास तौर पे मार्क्सिस्ट फिलोसफी के आने के बाद बहुत सा इस तरीके का जो है फिलोसफी आई कि ऐसा नहीं है। जैसे जो एंड्रे गेंडर फ्रैंक है वो कहते हैं कि underdevelopment is not the lack of development and prior to development there wasn't any any underdevelopment, any underdevelopment, sorry यहाँ पर underdevelopment आएगा। तो वो कहते हैं कि आ, देखिए जब शुरुआत हुई थी मानव समाज की तो उस टाइम तो कोई भी डेवलप भी नहीं था और अंडर डेवलप भी नहीं था। तो ये अंडर डेवलप सब बराबर थे ना, आदिम समाज में तो सब बराबर थे, किसी के पास कुछ भी नहीं था, सब लोग अपना अपना पेट पाल रहे थे। तो ये डेवलपमेंट और अंडर डेवलपमेंट आया कहाँ से? तो इसके लिए वो कहते हैं कि भाई शुरुआत में कुछ नहीं था, तो इसको एक्सप्लेन करते हैं पोल एम स्वीजी। पोल एम स्वीजी कहते हैं कि underdevelopment of third world countries is a result of a historical process of development of rich countries, rich capitalist countries. मतलब कि स्वीजी एक, स्वीजी की जो, जो थीसिस है वो ये कहती है, इवन अंडर फ्रैंक की थीसिस भी वही है कि एक्चुअल में डेवलपमेंट और अंडर डेवलपमेंट कोई अलग-अलग चीज़ें नहीं हैं, ये जो है एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। वो किस तरीके से कि जिस प्रोसेस से जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जो विकसित देश हैं, जो विकसित हुए हैं, उसी ही प्रोसेस में अंडर डेवलपमेंट या अविकसितता पैदा हुई है, है ना। कोई किसी का हक खा जाए तो नेचुरल है कि वो जो है गरीब हो जाएगा और दूसरा थोड़ा सा ज़्यादा आ जाएगा। यदि आप मुझसे कुछ ले लेंगे, मेरा कुछ आप ले लेंगे तो नेचुरल है कि मैं कमतर हो जाऊंगी और आप मुझसे ऊपर चले जाएंगे। इसी थीसिस को यदि हम डेटा की हेल्प से सपोर्ट करें तो शायद ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। हमने यहाँ पे शेयर ऑफ वर्ल्ड जीडीपी लिया है कि दुनिया के कुल उत्पादन में इन कंट्रीज़ का हिस्सा जाना है ओवर द टाइम, और टाइम कौन सा लिया है, फर्स्ट एडी यानी कि पहली, अ, पहली सेंचुरी का पहला साल से लेकर और दो ये जो है बीसवीं शताब्दी के, इक्कीसवीं शताब्दी के पहले साल तक को कंपेयर किया है। तो फर्स्ट एडी में इंडिया सोने की चिड़िया था, तैंतीस परसेंट किसे कहते हैं, पूरी वर्ल्ड जीडीपी में थर्टी थ्री परसेंट पे इंडिया हुआ करता था, तो जाहिर है कि सोने की चिड़िया था। और चाइना सत्ताईस था, जापान मात्र एक जीरो, यूएसए और यूरोप जो है फोर्टीन परसेंट पे था। और ओवर द टाइम आप देखिए किस तरीके से इंडिया तैंतीस, पच्चीस, आठ और चार तक पहुंच गया और इसमें सब कुछ आ गया, मुगल्स के आक्रमण भी आ गए और बाहर के देशों का जो है इन्वेजन भी आ गया और फिर कॉलोनाइजेशन यानी कि ब्रिटेन का दो सौ ढाई सौ साल का रूल भी आ गया। तो वो सारा मिलाकर ये तैंतीस परसेंट से चार परसेंट पे पहुंचा। चाइना भी इसी तरीके से सेम सत्ताईस से सात पे पहुंच गया और जापान जो है तरक्की करके एक से आठ परसेंट पे पहुंचा और यूएसए जीरो परसेंट से सुपर पावर बन गया, 23% पे पहुंचा और यूरोप जो है 14 से 21 पर पहुंचा। और बीच में ये जब कॉलोनाइजेशन था, जब उपनिवेशवाद चरम पर था, तब ये 39, क्लोज टू 40% था, विच मीन्स कि यहाँ की संपन्नता जो है वो जाकर यहाँ पर पहुँच गई। तो underdevelopment का रीज़न, ये डेटा ये प्रूव करता है कि underdevelopment का रीज़न ये नहीं है कि हम लोग कहीं विकास की प्रक्रिया में पीछे रह गए। एक्चुअली ये लोग जब हमारा हिस्सा खा गए, THIRD WORLD COUNTRIES को इन्होंने सक कर लिया, तो जो है ये डेवलप्ड हो गए और जो पीछे की THIRD WORLD था वो THIRD WORLD रह गया।